दिवाली आने वाली है, वो एक लड़का अपनी माँ के साथ जा रहा गर्ल्स हॉस्टल के पास से। अचानक लड़के ने माँ की साड़ी खींची, बोले मम्मी मम्मी मुझे पटाखे चाहिए। मम्मी बोली ये तो कॉलेज है, इसमें कौन से पटाखे हैं? बच्चा बोला अच्छा पापा तो कहते हैं कि हाँ बहुत सारे पटाखे रहते हैं। नई पीढ़ी, नई पीढ़ी के बच्चे कहाँ से व्यंग्य निकालते हैं, किस किस तरह से आगे निकल जाते हैं। आइए, वो बहुत सारी बातें जो ज़िंदगी में शामिल होती हैं, जहाँ से हास्य कविताएं, व्यंग की कविताएं और दर्द की कविताएं निकलती हैं। भाई दिलीप दुबे हमारे बीच में हैं, मैं चाहता हूं जोरदार तालियां बजाकर उन्हें आमंत्रित किया जाए। बहुत बहुत
कविता के लिए भाई दिलीप दुबे को आमंत्रित करें। आए दिलीप दुबे।
फिर मैं इन्हीं की बात बता दूं, इनका लड़का दिवाली पर जो है वो पटाखे में आग लगा रहा था, तभी पड़ोस की एक जो है आंटी जी उधर से निकली। लड़के ने जो है कि कहीं आंटी जी जल ना जाएं, उनके ऊपर पटाखा कहीं दग ना जाए, बड़ी तेजी से लड़का बोला आंटी पटाखा। आंटी बोली अब कहाँ पटाखा, किसी जमाने में तुम्हारे पापा हमको कहा करते थे। तो जोरदार तालियां होनी चाहिए। लेकिन साहब पहले मैं मोमबत्ती को लेकर के एक कथानक को चार पंक्तियों के माध्यम से आपके पास में रखना चाहता हूं, प्यार मोहब्बत की, कि मोमबत्ती के जलते हुए धागे ने मोम से कहा कि जलता तो मैं हूं। मोमबत्ती के जलते हुए धागे ने मोम से कहा जलता तो मैं हूं, पर तू क्यों रोती है, पगली काहे को आंसू बहाती है, यह बात मेरी समझ में नहीं आती है, यह बात मेरी समझ में नहीं आती है। यह सुनकर मोम ने उत्तर दिया, और मोम का उत्तर सुनेगा और जितने भी दर्शक हैं आशीर्वाद दीजिएगा। यह सुनकर मोम ने उत्तर दिया कि जिसे मैं हमेशा दिल में बसाए रखती हूँ, भला उसे जलते हुए कैसे देख सकती हूँ, भला उसे जलते हुए कैसे देख सकती हूँ, भला उसे जलते हुए कैसे देख सकती हूँ। हम लोग पटाखे छुड़ाते हैं दीपावली पर कभी कभी, लेकिन वो उससे पहले ऐसे ऐसे बम हो जाते हैं। मैं आपको एक ऐसे बम की बात बता रहा हूँ जिससे हर एक सास अपने लिए खतरा समझती है। उस बम का नाम है बहू बम। कि नवविवाहिता सास के पैर छूने के लिए जैसे ही आगे बढ़ी, सास छिटक कर दूर जाकर हो गई खड़ी। बेटे ने कहा मां इसे पैर छूने दीजिए ना, पैर छूना तो इसका फर्ज है, और फिर यह दहेज में टीवी, फ्रिज, स्कूटर सभी कुछ तो लाई है, इसलिए आशीर्वाद देने में क्या हर्ज है। मां बोली बेटे तेरी बात बिल्कुल सही है, पर आजकल किसी का कोई भरोसा नहीं है। तेरी बात बिल्कुल सही है, पर आजकल किसी का कोई भरोसा नहीं है। कम दहेज लाने वाली बहुओं को सासें जला देती हैं और अधिक दहेज लाने वाली बहुएं सासों के काम लगा देती हैं। हमने अधिक दहेज लिया है, इसलिए क्या पता इसके दिल में भी कोई गम हो, और हो सकता है ये कोई बहू नहीं, हो सकता है ये कोई बहू बहू नहीं, हो सकता कोई मानव बम हो, कोई मानव बम हो, कोई मानव बम हो, कोई मानव बम हो। और देखिए स्वच्छता को लेकर के काफ़ी कुछ हो रहा है। कभी-कभी आधुनिक पत्नी आजकल किस तरह से जो है स्वच्छता अभियान को कर रही हैं और करती हैं कि सुनिएगा उनकी माँ हमेशा घर के कामकाज में जुटी रहती थी और पत्नी आराम फरमाती थी। उनकी माँ हमेशा घर के कामकाज में जुटी रहती थी, पत्नी आराम फरमाती थी, यह बात उन्हें बिल्कुल नहीं भाती थी। एक दिन उन्होंने सोचा कि यदि मैं घर के कामकाज में जुट जाऊं तो शायद मेरी पत्नी को शर्म आए और मुझे काम करता देखकर वह भी कामकाज में लग जाए। उन्होंने अपनी माँ से कहा, माँ आज से घर के कामकाज में मैं तेरा हाथ बटाऊंगा, चौका बर्तन करूंगा, झाड़ू लगाऊंगा, चौका बर्तन करूंगा, झाड़ू लगाऊंगा। माँ बोली, बेटा ये तो औरतों का काम है, मैं काम तुझसे नहीं कराऊंगी, आज तक करती आई हूँ, आगे भी करती जाऊंगी। इस प्रकार माँ बेटे बात बढ़ाते जा रहे थे, घर के काम काज में अपना अपना हक जता रहे थे। तभी उनकी पत्नी आकर बोली, देखो जी तुम माँ को बेवजह तंग मत किया करो, मैं इस समस्या का हल बताए देती हूँ, उसको सुलझाए देती हूँ, तुम माँ को बेवजह तंग मत किया करो। अरे एक दिन, एक दिन घर का सारा काम वो कर लेंगी, एक दिन तुम कर लिया करो, एक दिन तुम कर लिया करो, एक दिन तुम कर लिया करो। इस तरह से आइडिया निकलते आते हैं। और स्वच्छता की बात पे एक रचना, बिल्कुल अभी एक पिक्चर आई थी, तो फिल्म आई थी, टॉयलेट एक प्रेम कथा, आप लोगों ने देखी होगी, अक्षय कुमार की थी। तो किसी ने पूछा, दिलीप जी का टॉयलेट एक प्रेम कथा तो सुलभ शौचालय क्या? तो मैंने कहा सुलभ शौचालय मेरी व्यथा। आप जानते हैं विद्या बालन आती, जहाँ सोच वहीं शौचालय, लेकिन मेरा मानना उसका उल्टा है, जहाँ शौचालय वहीं सोच, तो सबसे ज़्यादा आदमी वहीं सोचता है। और सुनिएगा साहब,
कवि तो खासकर वही सोचते।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आधी रचनाएं मनोज जी वहीं पे सोचते हैं कि सुलभ शौचालय के बाहर बैठे कर्मी को जैसे ही मैंने दस का नोट टिकाया, सुलभ शौचालय के बाहर बैठे कर्मी को जैसे ही मैंने दस का नोट टिकाया, वह मुझ पे बहुत तेज झल्लाया, बोला ये क्या कर रहे हैं आप? मैंने कहा भाई साहब क्या कोई गलती हो गई भाई साहब? वो स्वाइप मशीन दिखाते हुए बोला, स्वाइप मशीन जानते हैं जिस जो एटीएम कार्ड के द्वारा पेमेंट, डिजिटल पेमेंट किया जाता है, वो स्वाइप मशीन दिखाते हुए बोला, वो स्वाइप मशीन दिखाते हुए बोला, अरे करना ही तो डिजिटल पेमेंट कीजिए और दस का नोट देना है तो इसके साथ में आधार कार्ड भी दीजिए, दस का नोट ही देना है तो इसके साथ में आधार कार्ड भी दीजिए। मैंने कहा भाई ना मेरे पास में एटीएम कार्ड है ना आधार है। वह बोला फिर तो आपका यहाँ पर आना ही बेकार है। वह बोला फिर तो आपका यहाँ पर आना ही बेकार है। यदि आप, यदि आप डिजिटल पेमेंट करके अंदर जाते, यदि आप डिजिटल पेमेंट करके अंदर जाते और जैसे ही अपना योगदान देकर बाहर आते, जैसे ही अपना योगदान देकर बाहर आते, सच मानिए कुछ ही क्षणों में आप अपने मोबाइल पर 50% कैशबैक का तोहफा अवश्य पाते।
सच मानिए, आप अपने मोबाइल पर 50 परसेंट कैश बैक का तोहफा अवश्य पाते, तोहफा अवश्य पाते। मैंने कहा भाई कोई अन्य उपाय बताओ। वो बोला दस के साथ में फिर कुछ और लगाओ। मैंने तो, तो ये तो सरासर अन्याय है। बोला यही तो मेरी आय है। मैंने कहा तो सरासर अन्याय है। वह बोला यही तो मेरी आय है। मैंने कहा भाई मेरे पास में दस के नोट के अलावा सिर्फ दो हजार का नोट है। वह बोला जाइए मेरी तो बोहनी हो गई खोट है, मेरी तो बोहनी हो गई खोट है, अरे जाइए कहीं से तोड़ा के लाइए। मैंने कहा भाई मुझे अंदर जाने दे और जल्दी से निपट करके आने दे, क्योंकि यदि मेरा प्रेशर यूं ही बढ़ता जाएगा तो सच मान मेरे निपटने से पहले तू निपट जाएगा, सच मान मेरे निपटने से पहले तू निपट जाएगा। यह कहकर उसने, पंक्तियां ध्यान दीजिएगा, आशीर्वाद चाहूंगा सभी दर्शकों का। यह कहकर उसने गुस्से में आकर मुझको मारने के लिए जैसे ही आप पार्टी का चुनाव चिन्ह उठाया, मनोज भाई, यह सुनकर गुस्से में आकर उसने मुझको मारने के लिए जैसे ही आप पार्टी का चुनाव चिन्ह उठाया, मैं सपा का लेकर भाग आया। यह सुनकर गुस्से में आकर उसने मुझको मारने के लिए जैसे ही आप पार्टी का चुनाव चिन्ह उठाया, मैं सपा का लेकर भाग आया। तभी मैंने रास्ते में सोचा एक उपाय, क्यों ना इस मामले में अरविंद केजरीवाल की तरह कहीं पे धरना दे दिया जाए। इस मामले में अरविंद केजरीवाल की तरह रास्ते में कहीं धरना दे दिया जाए। मैं सड़क के किनारे बैठा ही था कि अचानक एक पत्थर आया। पत्थर देखकर मैं बहुत तेज चिल्लाया, पत्थर देखकर मैं बहुत तेज चिल्लाया। तभी मेरी मां ने आकर मुझे जगाया, तभी मेरी मां ने आकर मुझे जगाया। मैंने पाया तो सपना था, नहीं तो गुरु आज पत्थर तो जरूर लगना था, नहीं तो गुरु आज पत्थर तो जरूर लगना था। क्योंकि आजकल टीवी पर स्वच्छता अभियान की ऐसी तैसी करने वालों को अमिताभ बच्चन जरूर पुकारता है, जरूर पुकारता है। और कोई मारे चाहे ना मारे, बच्चन के साथ वाला बच्चा पत्थर जरूर मारता है। कोई मारे चाहे ना मारे, बच्चन के साथ वाला बच्चा पत्थर जरूर मारता, बच्चन के साथ वाला पत, बच्चा पत्थर जरूर मारता है। मैंने कहा गनीमत है कि अभी कुछ जगह बिना आधार कार्ड के ही काम चल जाता है, उनमें से एक सुलभ शौचालय भी आता है, उनमें से एक सुलभ शौचालय भी आता है। यह बात बिल्कुल सही है, यह बात बिल्कुल सही है। यहाँ पर गरीब और अमीर में कोई भेदभाव नहीं है, यहाँ पर गरीब और अमीर में कोई भेदभाव नहीं है। यहाँ पर किसी जाति, वर्ग, धर्म और मजहब के आधार पर कोई किसी को नहीं रोकता है। अरे सुलभ शौचालय वो स्थान है जहां पर बैठकर आदमी सबसे ज्यादा सोचता है। सुलभ शौचालय वो स्थान है जहां पर बैठ के आदमी सबसे ज्यादा सोचता। पंक्तियां देने की कोशिश के आशीर्वाद चाहूंगा, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई, सुलभ शौचालय वो स्थान है जहां आपस में है सब भाई भाई। हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई, सुलभ शौचालय वो स्थान है जहां आपस में सब भाई भाई। आओ हम सब मिल करके एक संकल्प उठाएं, आओ हम सब मिल करके एक संकल्प उठाएं, भारत को हर हाल में स्वच्छ बनाएं, स्वच्छ बनाएं, स्वच्छ बनाएं।